हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं, ठीक है, जिसकी मदद से हम और इनपुट और आउटपुट फंक्शन जो है python की कैसे काम करते हैं उसको समझते हैं। मान लीजिए हम पहला एग्जाम्पल लेते हैं, से सपोज कीजिए पहला एग्जाम्पल क्या है कि extract fields from a roll number. हमें क्या करना है, हमें एक्सट्रैक्ट करना है, extract field from a roll number. Roll number से हमको फील्ड एक्सट्रैक्ट करना है, ठीक है। अब इसको हम कैसे करेंगे, देखिए मान लीजिए हमने कहा let us consider an institute with roll numbers of the following format. मान लीजिए हमने कहा कि let the format of roll number of an institute is, हमने कहा कि फॉर्मेट क्या है किसी नंबर का, मान लीजिए हमने कहा से इस तरह है ई सी टू फोर, ठीक है, बी ज़ीरो वन ज़ीरो, ये मान लीजिए किसी कोई एक रोल नंबर है, ठीक। अब इसमें क्या करना है हमें कि the roll number is exactly eight letters long, तो देखिए दो, दो चार, दो छः, दो आठ, ये ठीक है। सेकंड क्या है, the first two letters indicate the department, तो ये पहले दो लेटर जो है ये डिपार्टमेंट इंडिकेट कर रहे हैं। Next two digits indicate the admission year, ये एडमिशन ईयर इंडिकेट कर रहा है, ठीक है। उसके बाद the next letter is for degree, मतलब ये किस डिग्री के लिए, बीटेक के लिए है, एमटेक के लिए है, एमएस के लिए है, क्या है, ठीक। And the last three digits indicate the position within the class, ये एक तरह से क्लास का सीरियल नंबर हो गया। तो ये रोल नंबर का फॉर्मेट है, ठीक। मैं इसको फॉर्मेट को यहाँ लिख भी देता हूँ आपको कि देखिए जो पहले जो दो लेटर है, फर्स्ट टू लेटर, ये ये क्या इंडिकेट कर रहे हैं, ये इंडिकेट कर रहे हैं, पहले बात तो टोटल लेंथ जो है रोल नंबर की, इसकी टोटल कैरेक्टर्स जो है कितने होने चाहिए, आठ, ठीक। पहले दो डिजिट जो है वो शुरू, वो क्या शो करेंगे, डिपार्टमेंट, ठीक। उसके बाद के दो डिजिट जो हैं वो शो करेंगे एडमिशन ईयर, ठीक। उसके बाद का जो एक डिजिट है वो शो करेगा कि कौन सा कोर्स है। कोर्स मतलब बी हो गया आपका बीटेक के लिए, एम हो गया एमटेक के लिए, एस हो गया एमएस के लिए, पी हो गया पीएचडी के लिए, ठीक, ये हो गया। और उसके बाद लास्ट के जो तीन डिजिट हैं ये एक तरह से उसका क्लास का सीरियल नंबर, तो ये क्लास पोजीशन डिक्लेयर करेगा कि क्लास में किस पोजीशन पे उसका एडमिशन हुआ है, ठीक। अब इसमें क्या होगा कि <coughs> हमारा टास्क क्या है, with the help of Python statement our task is to extract these different fields from an input roll number. तो यानी हम कोई रोल नंबर इनपुट करेंगे और ये सारी फील्ड्स हमको शो करनी है। तो अब देखिए इस प्रोग्राम को हम कैसे लिखेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमने यहाँ लिखा roll number equal to input, ये हमने इनपुट कर किया रोल नंबर, ठीक। अब यहाँ पे हम लगे हाथ आपको, या अभी हम बाद में कमेंट लाइन से बताएंगे। सपोज कीजिए या यहाँ पे लेते चलिए, हमने कहा कि ये हम हल्के ग्रीन में कर दे रहे हैं, ये कमेंट लाइन हो गई। मान लीजिए हमने इनपुट किया E C two four B zero one zero, ठीक, ये कमेंट लाइन हो गई हैश लगा के, इसलिए हमने कलर भी अलग कर दिया है। अब यहाँ से क्या होगा, यहाँ से हमें ब्रांच पता करना है, तो हम यहाँ से निकाल सकते हैं ब्रांच इज इक्वल टू हम लिख देंगे रोल नंबर, और रोल नंबर में हम ज़ीरो से लेकर और दो करेक्टर ले लेंगे, स्टार्टिंग फ्रॉम ज़ीरो और टू करेक्टर हम ले लेंगे यहाँ से, ये निकल आएगा हमारा। फिर हमें ईयर निकालना है तो हम यहाँ लिखेंगे ईयर, फिर हम लिखेंगे यहाँ पे integer roll number, roll number. इसमें अब कहाँ से पिक करेंगे हम, इसमें पोजीशन टू, क्योंकि ज़ीरो और वन तो वो हो चुका। अब टू से हम क्या करेंगे, टू से ईयर निकालने के लिए हम चार करेक्टर यहाँ से पिक कर लेंगे ऐसे, ठीक है, ये ब्रैकेट क्लोज हो जाएगा। उसके बाद फिर हमने कहा डिग्री कौन सी हम जिसमें एडमिशन लिया हमने, तो यहाँ हमने लिखा डिग्री, तो डिग्री इज इक्वल टू हम लिख देंगे सीधा सीधा रोल नंबर का जो फोर्थ करेक्टर होगा ये। फिर पोजीशन क्लास में कौन सी होगी, तो हमने यहाँ लिखा पोजीशन इज इक्वल टू, फिर हमने कहा इंटीजर।
रोल नंबर और करेक्टर फाइव से शुरू करके और एट तक, ये हो गया। अब इसके बाद हम जब सब चीज़ें एक साथ प्रिंट कराएँगे तो यहाँ पर लिखेंगे प्रिंट, यहाँ हमने लिखा ब्रांच, फिर हमने लिखा quotes twenty percentage zero two D quotes closed percentage, यहाँ हो जाएगा ईयर, फिर हो जाएगा डिग्री, फिर हो जाएगा पोजीशन, और इसको फिर हम सेपरेट को डिफाइन कर देंगे, सेप इज इक्वल टू मान लीजिए ये ब्लैंक स्पेस। इस तरह हम ये स्टेटमेंट देंगे, ठीक। तो अब जैसे यहाँ पे आप जब आपने ये रोल नंबर इनपुट किया है E C two four B zero one zero, तो ब्रांच इसमें से जो निकल के आएगी वो ब्रांच निकल के आ जाएगी, कौन सी हो जाएगी, ब्रांच आ जाएगी यहाँ पे ई सी, तो ये हमने लिख दिया ई सी। फिर रोल नंबर क्या आ जाएगा, तो यहाँ पे रोल नंबर आ जाएगा हमारा ट्वेंटी फोर एडमिशन ईयर, ठीक। फिर डिग्री में हम देखेंगे तो डिग्री यहाँ से हमारी निकल के आ जाएगी बी, मान लीजिए बी टेक। फिर पोजीशन हम लेंगे तो पोजीशन हमारा निकल के आ जाएगा यहाँ से ज़ीरो वन ज़ीरो, और फिर यहाँ पे हम उसको प्रिंट करा देंगे। तो इस तरह से आप Python स्टेटमेंट की मदद से किसी भी वेरिएबल में से डिफरेंट डिफरेंट फील्ड एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब एक और एग्जाम्पल लीजिए, नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, इसमें क्या कह रहा है, इंटेलिजेंट वर्ड शफल। इसमें क्या कह रहा है, find out what the below program does, the comments, ठीक है। अब इसमें मान लीजिए एग्जाम्पल क्या है, से सपोज कीजिए ये दूसरा एग्जाम्पल हमने लिया, ये क्या कर रहा है, intelligent word shuffle, intelligent word shuffle, ठीक है। इसमें हमें क्या करना है कि अब आपको एक प्रोग्राम देते हैं, ठीक है, और ये प्रोग्राम क्या काम कर रहा है ये हमको लिखना है, ठीक है। तो जैसे हमने लिखा, मान लीजिए पहले हमने लिखा ओरिजिनल, या हमने लिखा ओरिजिनल, तो ओरिजिनल इक्वल टू हो गया, यहाँ हमने लिख दिया eleven plus two, eleven plus two. फिर फर्स्ट इज इक्वल टू हमने लिखा ओरिजिनल, ब्रैकेट लगाया हमने और सिक्स। अब देखिए इससे क्या होगा कि ये स्टार्ट करके यहाँ से शुरू के छः कैरेक्टर, यानी ये क्या प्रिंट कर देगा, ये प्रिंट कर देगा इलेवन। तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा इलेवन, फर्स्ट के अंदर इलेवन आ गया। फिर अगला हम देंगे, मान लीजिए हमने लिखा सेकंड इज इक्वल टू, फिर हमने लिखा ओरिजिनल, और कहाँ से, छः से और बारह कैरेक्टर, छः से और बारह। तो ये स्टेटमेंट देने से क्या होगा, इससे आ जाएगा आपका प्लस, ठीक। और फिर नेक्स्ट आप लिखेंगे थर्ड, थर्ड इक्वल टू आपने लिखा ओरिजिनल और ये आपने लिखा ट्वेल्व। तो क्या होगा कि ये आपका आ जाएगा टी डब्ल्यू ओ टू, ठीक है। अब इसके बाद सपोज कीजिए हमने और आगे जो डिफाइन किया हुआ वो इस तरह किया हुआ है, जैसे हमने लिखा फर्स्ट, फर्स्ट टू, इसको हमने इस तरह डिफाइन कर दिया फर्स्ट और टू, इस तरह। अभी हम लिख रहे हैं, इसके बाद लिखते हैं किससे क्या होता है। फिर हमने लिखा फर्स्ट थ्री, इसको हमने डिफाइन कर दिया इस तरह, केवल हमने लिखा फर्स्ट टू। फिर हमने कहा first forty five, first forty five, इसको हमने लिखा फर्स्ट थ्री से फाइव ये। फिर हमने लिखा फर्स्ट सिक्स, फर्स्ट सिक्स ये इज इक्वल टू हो गया फर्स्ट माइनस वन। फिर हमने लिखा यहाँ पे थर्ड टू, इसको लिखा हमने इस तरह थर्ड स्टार टू, ठीक है। फिर हमने लिखा मान लीजिए थर्ड थ्री, इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हुआ थर्ड थ्री लिखने का मतलब ये हो गया कि third minus one, third minus one, ठीक है। अब इसके बाद देखिए, पहले बात तो ये जब स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट होंगे तो इसमें कौन सी वैल्यू मिलेगी वो आप देखिए। फर्स्ट टू का मतलब ये हुआ कि फर्स्ट में आप शुरू के दो कैरेक्टर लीजिए, तो फर्स्ट में आपका क्या आया है इलेवन, तो ये आ जाएगा ई एल। फर्स्ट थ्री में क्या है, फर्स्ट और दो, तो दूसरा कैरेक्टर क्या हुआ आपका ई, तो ये आ जाएगा ई। फिर फर्स्ट फोर्टी फाइव में क्या हुआ, फर्स्ट थ्री से और फाइव तक, तो आपका हो गया थ्री कॉलन फाइव, तो ये आ जाएगा, इससे आपका आएगा वी और ई, ठीक है। ये जो आपने ए लिखा हुआ है ये गलत है, इसको यहाँ पे ये हुआ E L E V E N. तो जब आप फर्स्ट थ्री फाइव करेंगे तो ये आ गया आपका वी और ई, ठीक। उसके बाद जब फर्स्ट सिक्स क्या है, फर्स्ट ऑफ माइनस वन, तो फर्स्ट ऑफ माइनस वन क्या हुआ, स्लैश एन। फिर थर्ड टू, तो ये आ जाएगा आपका टी डब्ल्यू और ये हो गया आपका ओ। तो देखिए जब ये वैल्यूज सारी आ जाएंगी तो अगर आप ओरिजिनल को वापस आप लिखना चाहेंगे तो आप इस तरह लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं original equal to first two plus first three plus first forty five plus first six plus second plus third two plus third three, ये हो गया। अब मॉडिफाइड में क्या हो जाएगा, मॉडिफाइड में ये आएगा third two plus first two plus first forty five plus second plus third three plus first six plus first three, ठीक है। अब इसको जब आप लास्ट स्टेटमेंट आप यहाँ देंगे print original equal to modified, तो आप चाहे ये स्टेटमेंट आप यहीं पे दे सकते हैं, प्रिंट, यहाँ आपने लिखा ओरिजिनल, कॉमा लगाया, फिर आपने यहाँ पे दिया इक्वल टू और फिर आपने कॉमा करके लिख दिया मॉडिफाइड, तो जो ओरिजिनल और मॉडिफाइड है वो दोनों इक्वल आ जाएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसका मतलब ये हुआ कि Python provides a variety of functions to manipulate strings. Python जो है string को मैनिपुलेट करने के लिए कई फंक्शंस प्रोवाइड करता है। It provides variety of function to manipulate string like, यहाँ पे आप लिख सकते हैं python string मैनिपुलेटिंग फंक्शंस, ठीक है, कन्वर्टिंग टू अपर केस, फिर हो गया splitting based on a delimiter, substring search, उसके बाद आपने लिखा सब string सर्च एटसेट्रा, ठीक है। तो ये कई string manipulating function Python language में लैंग्वेज में प्रोवाइड किए गए हैं। आगे आने वाले लेक्चर्स में हम लोग जब भी उसका टॉपिक आएगा उसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आई होप ये दोनों एग्जाम्पल आपको क्लियर हो गई होगी। इसके रिगार्डिंग कोई डाउट्स या कन्फ्यूज़न है तो कमेंट लाइन में कमेंट करके पूछिएगा, और अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.